मेरी मोहब्बत के तुम खुदा हो, तुम्ही से तो ये जिंदगी है, मेहरबान अगर तुम ना होते तो कैसी ये जिंदगी है। नमस्कार, मैं abhinay आप सबका abhinay Maths पे स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं कि अच्छे होंगे, अच्छी तैयारी चल रही होगी। कैसे हैं दोस्तों? कैसे? नमस्कार, good morning to all of you. आज हमारी क्लास का टाइटल था कि अगर बड़े संकल्प जीवन में रखने हैं, बड़ी मंजिल पे पहुंचना है तो कैसे पहुंच पाएंगे। आज आप देख रहे हैं जिंदगी की भाग दौड़ भाग दौड़ में हर आदमी कुछ बड़ा करना चाहता है। हर आदमी के मुंह से आप सुनेंगे यार मुझे जीवन में कुछ बड़ा करना है। हर आदमी बड़ा बनना चाहता है, हर आदमी बड़ी सफलता चाहता है। लेकिन क्या सबको मिल पा रही है सफलता? बहुत कम लोगों को मिल पा रही है, एक परसेंट लोगों को भी नहीं मिल पा रही है। उसकी वजह क्या है? उसकी सिंपल सी वजह जो मैं देख पा रहा हूं यूथ में, जो बच्चों में देख पा रहा हूं, वो ये देखता हूं कि हर आदमी को तैरना है और सीधे प्रशांत महासागर में। How is it possible? अस्थियां भी नहीं मिलेंगी। अगर आपको तैरना भी है या तैरना सीखना भी है तो पहले थोड़े पानी में तैरना सीखना होगा। उसके बाद आपको लगे कि मैं अब इसमें हल्का हल्का तैरना सीख रहा हूं तो उससे थोड़े बड़े स्विमिंग पूल में सीखना होगा, उसके बाद तालाब में सीखना होगा, उसके बाद नदी के किनारे सीखना होगा, उसके बाद नदी में सीखना होगा, तब कहीं जाके आप समुद्र में तैर पाओ। एक दिन में ऐसा नहीं हो सकता कि मैं सीधे जाके प्रशांत महासागर में तैरने की कोशिश करूं और सफल हो जाऊं, ऐसा नहीं हो सकता। जीवन में बड़े ख्वाब रखना गलत नहीं है, जीवन में बड़ी मंजिल रखना गलत नहीं है। लेकिन आज एक बहुत काम की बात बताता हूं, बहुत प्यारी बात बताता हूं। हर आदमी ये कहता है, हम भी ये कहते हैं कि जीवन में छोटे छोटे गोल बनाओ, तो क्या बड़ा संकल्प नहीं लेना चाहिए? लेना चाहिए, बिल्कुल लेना चाहिए। बड़ा संकल्प सिर्फ हमारे जीवन की दिशा को बताएगा। यानी मुझे यहां पहुंचना है तो मुझे बस ये चीज दिशा बताएगी कि मुझे इस दिशा में पहुंचना है। बस बड़ी मंजिल, बड़ा संकल्प जीवन में सिर्फ दिशा निर्धारित करेगी। हमारी नजर अगले कदम पे होनी चाहिए। अगर मुझे यहां से दिल्ली जाना है और मेरी निगाह सीधे कुतुब मीनार पे हो तो समझ लीजिए कि मैं कुतुब मीनार तक पहुंचू ना पहुंचू, लेकिन अस्पताल तक या भगवान के पास जरूर पहुंच जाऊंगा, वो भी दो चार लोगों के साथ, अगर मैं कार चला रहा हूं तो। तो हमें पहुंचना क्या है, इससे बस दिशा निर्धारित होगी कि हमें इस दिशा में चलना है, यह भी जरूरी है, लेकिन हमारी नजर अगले कदम पे होनी चाहिए। इसका फायदा क्या है कि जब हम अगला कदम चल लेते हैं तो हमारे अंदर एक कॉन्फिडेंस आ जाता है, और जब हम उससे अगला कदम उस कॉन्फिडेंस के साथ रखते हैं तो और लंबा रखते हैं। ये मैं क्यों बता रहा हूं? ये मैं इसलिए बता रहा हूं कि अगर आपको SSC CGL की नौकरी भी लेनी है, आप सब विद्यार्थी हैं, या आपको कोई बड़ा बिजनेस भी करना है, तो जीवन में हर चीज को पाने के लिए छोटे-छोटे गोल्स बनाने पड़ते हैं। जैसे आपका गोल्स अभी इतना होना चाहिए कि मैं किसी तरीके से अभी टेस्ट में इतनी परफॉर्मेंस करूं दो महीने पहले कि मेरे 130 नंबर तो आए कम से कम, मैं दो महीने में 20 नंबर बढ़ा लूंगा।
लेकिन ना तो हम ये इवेल्युएशन कर पाते हैं और ना ही हम अपनी औकात या कितने पानी में ये सही तरीके से नापते हैं। ये हमारे असफल होने की सबसे बड़ी वजह। एक सफलता के पीछे, एक बड़ी सफलता के पीछे हजारों असफलताएं होती हैं, लेकिन इतिहास में उनका जिक्र नहीं होता बहुत ज्यादा। इतिहास बस ये बताता है एडिसन ने बल्ब का आविष्कार किया था, लेकिन एडिसन ने बल्ब का आविष्कार करने से पहले जब उसको ये समझ आया था कि अगर विद्युत प्रवाहित की जाए तो ये चीज चमकने लगेगी, तो सुअर के बाल से लेकर के उसने हर चीज में विद्युत प्रवाहित की थी। तब कहीं जाकर एक दिन उसे टंगस्टन का तार मिला कि ये अब जलने लगेगा। एक दिन में नहीं बल्ब का आविष्कार हो गया था, लेकिन हमें इतना ही पढ़ा है हमने कि बल्ब का आविष्कार किसने किया, एडिसन ने किया, और हम सोच लेते हैं कि चलो हम भी अब कुछ ऐसा करते हैं। लेकिन उसके पीछे कितनी असफलताएं, कितनी कठिनाइयां उसने देखी हैं, वो हमें नहीं पता चलती। हम किसी भी सफल आदमी को देखते हैं और उसको उसकी मंजिल पर पहुंचने के लिए कॉपी करना शुरू कर देते हैं, लेकिन जो जिस रास्ते से वो गया है उस रास्ते को कॉपी करने से बात बनेगी, ना कि वो जो अब सफल होने के बाद कर रहा है उसकी उन आदतों को कॉपी करने से बात बनेगी, नहीं बनेगी। अगर आपको सच में सीजीएल निकालना है तो अपने आप को आंको। आज हमने भी इसी दिशा में एक टेस्ट रखा है, ऑल इंडिया टेस्ट, जहां पे आपकी रैंक पता चलेगी। जितने भी अच्छे बच्चे हैं वो सब उस टेस्ट को दे रहे हैं, सब उस टेस्ट में हैं, चालीस पचास हजार लोग उस टेस्ट को देंगे। शाम को छह बजे ये टेस्ट है, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी डला हुआ है टेस्ट का, बाकी मैं कमेंट में भी डलवा देता हूं, पिन करवा देता हूं जो आज शाम को टेस्ट है कि ये टेस्ट आपको देना है। आज बहुत सारे बच्चों का पेपर भी है। मैं सोच रहा था कि आज की क्लास ना रखूं, बट कोई बात नहीं, मैंने सोचा कि क्लास तो रखनी पड़ेगी। आज बहुत सारे बच्चों का यूपी पीईटी का टेस्ट है, बट कब तक, कल भी उनका टेस्ट था, कुछ कुछ टेस्ट चलते रहेंगे। हमारा टारगेट सीजीएल है कि हम ये चाहते हैं कि बच्चों को सीजीएल में अच्छी रैंक आए, वो अच्छा पढ़ पाए। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। बहुत मजा आने वाला है, अल्टीमेट मजा आएगा। आज की क्लास में हमने रखा है कि डिस्काउंट हम पढ़ेंगे, तो डिस्काउंट क्या है, कैसे है, उन सब चीजों पे बात करेंगे। तो शुरू करें आज की क्लास। उससे पहले जब तक बच्चे आ रहे हैं, जुड़ रहे हैं, डिस्काउंट का कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं और चीजें समझ लेते हैं। मैंने क्या आपको बताया, ये टेस्ट आज शाम को छह बजे है, जिसके बाद उसका discussion analysis with audio call होगा बच्चों से कि क्या गलती उन्होंने की। मैं सिखाऊंगा how to attempt mock, कि मॉक कैसे देना है, क्या कैसे करना है। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। एक बार फिर से नमस्कार और welcome on abhinaymaths। और आज की क्लास है डिस्काउंट की, जहां पे हम डिस्काउंट सीखेंगे, समझेंगे। बहुत आसान टॉपिक है, अच्छे सवाल करेंगे। आपने देखा होगा एक पेपर की बड़ी चर्चा है आईसीएआर, उसके भी सवाल हमने लिए हैं। उन सवालों में हम देखेंगे कि अगर उतने कैलकुलेटिव सवाल पेपर में आ गए तो हमें कैसे कैलकुलेशन करनी है, क्या हमें यूनिट डिजिट लगानी है या फिर हमें डिजिटल सम लगाना है, ये सब चीजें भी हम सीखेंगे। ठीक है, शुरू करते हैं आज की क्लास। बहुत लंबी क्लास नहीं है, बहुत लंबी क्लास है, तो हेडिंग लगा लीजिए डिस्काउंट।
पहले डिस्काउंट आ जाए तो उसके बाद अभी बहुत कुछ है करने को, बेईमान दुकानदार है लेकिन उसमें भी डिस्काउंट दिया जाएगा, एमपी एसपी का रेशियो उसमें भी डिस्काउंट दिया जाएगा। तो पहले थोड़ा डिस्काउंट समझना जरूरी है, आसान टॉपिक है। डिस्काउंट को हिंदी में कहते हैं छूट या बट्टा। पहले भी हमने बताया था कि दिया क्यों जाता है डिस्काउंट। हमें मालूम है हमने सौ रुपए की एक चीज बना के तैयार की है और बीस रुपए का चल पा रही है क्लास, एक बार मैं देखना चाहता हूं चल पा रही है क्लास, ठीक चल रहा है, ठीक है। शुरू करते हैं डिस्काउंट। तो डिस्काउंट छूट या बट्टा, ठीक है। तो डिस्काउंट क्या है पहले मैं बता देता हूं, लिख देता हूं, सीपी, एसपी और एमपी। सीपी, एसपी और एमपी, ठीक है। तो सीपी, एसपी और एमपी का जो रिश्ता है, एमपी पे हमने कहा कि भाई एमपी अगर सौ रुपए है, एमपी अगर सौ रुपए है और हमने दस परसेंट कम करने की बात की, यानी दस रुपए कम करने की बात की, तो ये जो दस रुपए हैं ये क्या है, डिस्काउंट है। ये दस रुपए क्या है, डिस्काउंट है। आपने देखा अभी कि कैसे सफल होना है जीवन में, एक साथ बड़ी मंजिल पे नहीं पहुंचा जा सकता। छोटे छोटे गोल्स बनाने पड़ेंगे, उन्हें अचीव करना पड़ेगा, उनसे कॉन्फिडेंस गेन करना पड़ेगा और उस कॉन्फिडेंस के साथ अगला कदम रखना पड़ेगा। यानी जो बड़ी मंजिल है वो सिर्फ हमारी दिशा निर्धारित करेगी कि हमें पहुंचना कहाँ है। मान लो कि आगरा पहुंचना है तो ऐसा नहीं कि हम चंडीगढ़ वाले रास्ते पे जाएंगे, हमें पता है कि आगरा की दिशा ये है, अब हम थोड़े थोड़े कदम रख के आगे बढ़ेंगे। यही मैं आज सिखा रहा था, यही आज की क्लास में सिखाना था, लेकिन इंटरनेट खराब होने की वजह से, बफरिंग होने की वजह से क्लास नहीं हो पाई, क्योंकि इतने सारे बच्चे पीटी का एग्जाम देने गए और उनमें से दो सौ ढाई सौ ने हमें मैसेज करके ये बोला कि सर आज क्लास मत लो, हमें लाइव क्लास करनी होती है। तो मैंने सोचा लेकिन मुझे तो सिलेबस भी खत्म करने पर ध्यान देना है, लेकिन कोई बात नहीं, सुबह नहीं हुई, रात को नौ बजे abhinay Maths चैनल पे मिलेंगे इसी एनर्जी और उत्साह के साथ और आग लगाएंगे, बहुत मजा आएगा, ठीक है। और प्रॉफिट लॉस आपको पता है इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि इससे एक सवाल आना ही है, चाहे वो बेईमान दुकानदार से आ जाए, चाहे वो एमपी सीपी के रेशियो से आ जाए, चाहे वो डिस्काउंट से आ जाए। तो कंप्लीट टॉपिक खत्म करेंगे रात को नौ बजे, आप भी पेपर दे के आइए, इसी उत्साह उमंग के साथ पढ़ते रहेंगे। और बाकी के सब्जेक्ट्स जो मैंने कहा था जैसा वादा, उस पर भी ऑलमोस्ट काम खत्म हो गया है और बहुत जल्दी नई नई चीजों के साथ आपसे मिलेंगे। Thank you, धन्यवाद।